Hello student, welcome to Aarakshan educational group. मैं Chandan sir as a mathematics teacher. चलिए आप सबको आपका अपना चैनल पर स्वागत है। सबसे पहले मैं आप लोग को होली के शुभकामनाओं के साथ स्वागत करता हूं, है ना। आप सभी लोग होली के रंग में डूबे रहें और बिहार बोर्ड द्वारा जो रिजल्ट प्रकाशित हुआ है उस पर आज हम सभी लोग चर्चाएं करेंगे, क्योंकि काफी खूबसूरत रिजल्ट दिया गया है। और पूरे भारत देश में बिहार बोर्ड ऐसा बोर्ड बना जो सबसे पहले परीक्षा भी लिए और उसका परिणाम भी घोषित कर दिए। चलिए, तो इस तथ्य पे बात करने से पहले मैं आप लोगों से मैक्सिमम दो से एक से दो मिनट बातें करूंगा पढ़ाई से रिलेटेड बातों। देखिए, हम सबसे पहले इस बातों को चर्चा करने जा रहे हैं क्योंकि शिक्षक वे हैं जो समाज को सबसे बड़ा सुधारक हैं और समाज में सबसे प्रतिष्ठित और सम्मानित व्यक्ति में गिनती अगर किया जाए तो उसमें सबसे ऊपरी स्थान पर होंगे तो शिक्षक होंगे। और इस शब्द को मैं इसलिए चयन कर रहा हूं क्योंकि कुछ ऐसे शिक्षक हैं जो अपना स्टेटस के चलते गलत रिजल्ट कार्ड इशू बच्चों को बीच में कर रहे हैं, जिससे ये क्षति है कि जो बच्चे मेधावी छात्र हैं अपना क्षेत्र का, जहानाबाद और मसौढ़ी क्षेत्र का जो बच्चे मेधावी क्षेत्र हैं, उनको दिल और हट पर कहीं ना कहीं इफेक्टेबल है। तो मैं उन शिक्षकों से भी अपील और याचना मैं करूंगा कि सभी बच्चों को ध्यान में रखते हुए, ध्यान में रखते हुए रिजल्ट कार्ड को बच्चों के बीच में प्रदर्शित करें, क्योंकि आप और हम जैसे शिक्षक ही झूठ बोलना शुरू कर दें तो इस समाज का क्या होगा। क्योंकि आप सभी लोग जानते होंगे कि शिक्षक के हर एक तत्व को बच्चों के बच्चों के दिल, दिमाग, खून का एक कतरा में बस जाता है, क्योंकि जो आपके अंदर एक्टिविटी है वो बच्चों के अंदर एक्टिविटी चला जाता है। क्योंकि हमें ऐसा फील इसलिए होता है क्योंकि मैंने जिस गुरुजी से पढ़े हैं उनके कुछ ना कुछ हमारे अंदर नेचर है, मैं बच्चों के बीच में वैसा ही प्रदर्शित करता हूं। तो आप और हम बच्चों के बीच में झूठ रिजल्ट कार्ड को प्रदर्शित करेंगे तो बच्चों के गुण में वो बच्चों के गुण समाहित हो जाएगा, तो काफी दुख होगा इस बात के लिए। इसलिए मैं सभी शिक्षक गणों से अपील और याचना हृदय और दिल से करना चाहता हूं कि समाज के हम सभी लोग प्रतिष्ठमान व्यक्ति हैं, शिक्षक प्रतिष्ठमान व्यक्ति है, इसलिए झूठ का सहारा लेकर कोई भी शिक्षक रिजल्ट कार्ड इशू ना करे। मैं आपसे विनम्र निवेदन करता हूं। कई शिक्षक ऐसे हैं, इस कारण मुझे करना पड़ा, इस बातों को चयन करना पड़ा।
तो आइए हम कुछ बच्चों को जो हमारे साथ पुख्ता सबूत के साथ हैं, उन्हीं बच्चों को मैं रिजल्ट कार्ड इशू कर रहा हूं और दिखाने जा रहा हूं, है ना। तो आइए, सबसे अव्वल स्थान हमारे संस्थान से लाने वाले बच्चे हैं जो सूर्यदेव कुमार जी हैं, और आपके सामने स्क्रीन पे आपको झलक रहा होगा उनका रोल नंबर और रोल कोड, आप इससे पता कर सकते हैं। उनको टोटल मार्क्स 446 अंक आया है, जो आपके स्क्रीन पे झलक रहा होगा। और इसमें सबसे बड़ी बात इनका जो आप देख पा रहे होंगे, आप जो देख पा रहे होंगे, हाँ ठीक, आप जो देख पा रहे होंगे, ये निन्यानवे मार्क्स आपका मैथमेटिक्स में 100 में निन्यानवे मार्क्स लाए हैं, 100 में निन्यानवे मार्क्स लगा रहे हैं, अव्वल स्थान प्राप्त किए निन्यानवे अंक लाकर। और इनको देखा जाए तो प्रत्येक सब्जेक्ट में डिस्टेंशन मार्क्स है। इसमें से कुछ बच्चे जिसको हम दिखाएंगे तो कुछ जहानाबाद पढ़े थे और कुछ मसौढ़ी में ऑफलाइन क्लास पढ़े थे। तो निन्यानवे अंक लाकर देखिए, समझ 100 में निन्यानवे अंक काफी खूबसूरत अंक माना जाता है। तो सूर्यदेव जी का दिल से धन्यवाद, जो हमारे हर एक तथ्य को, हमारे हर एक आवाज जो आप, आपने अपने आप के लिए हमारे हर आवाज को अपॉर्चुनिटी समझे और उस अपॉर्चुनिटी को ग्रहण करने का प्रयास किए, तो आपको दिल से मैं धन्यवाद करता हूं। तो निन्यानवे अंक के साथ देखिए इनका 446 अंक टोटल आया था, तो बहुत ही खूबसूरत मार्क्स आप कह सकते हैं, है ना। तो विशेष में एक बच्चा को मैंने आपको दिखा दिया, इस बच्चा को मैंने फोटो आपको नहीं दिखा पाया, फोटो थोड़ा देर बाद आपको, या हमको पास फोटो नहीं आया, उस बच्चा का फोटो नहीं है। इसके बाद देखिए करण कुमार, करण कुमार जी का है, उनका देखिए अंठानवे मार्क्स, 98, 98, बहुत सारे बच्चा का मार्क्स आया, कुछ ही बच्चे को मैं कलेक्ट कर पाया हूं। उसमें हो सकता है कि कोई, कोई ऐसा बच्चा हो उसको दोबारा आ गया होगा, लेकिन ऐसा प्रयास किया कि नहीं आया होना, नहीं आना चाहिए। तो अंठानवे मार्क्स और इनका टोटल 412। मैथ में देखिए गजब का उसका है, और लगभग सब्जेक्ट में इनका भी डिस्टेंशन मार्क्स है, फिजिक्स हो केमिस्ट्री हो, लगभग सभी में इनका डिस्टेंशन मार्क्स है। तो बहुत ही खूबसूरत इनका भी मार्क्स है, दिल से उनको धन्यवाद, है ना। और इस बच्चा को फोटो शायद हमारे पास होगा, देखिए इस बच्चा को देखिए, हमको याद है कि कोई बच्चा अनडिसिप्लिन हुआ था और इस बच्चा को मैंने पीट दिया था। ये बच्चा को हमको याद इसलिए पूरा दिल में बसा हुआ है क्योंकि कोई दूसरा बच्चा अनडिसिप्लिन हुआ था और इस बच्चा को मैंने पीट दिया था। और इनको हम बोले थे कि जब क्रैश कोर्स आप करें तो मैं आपको फ्री ऑफ कोर्स कर दूंगा। और देखिए वो पिटाई भी लगता है कि इनके लिए वरदान साबित हो गया और इन्होंने 98 मार्क्स लाए, है ना। तो बहुत बहुत धन्यवाद, आपने जिस तरह से बाकी की मेहनत किया है ना। इसके बाद आपके सामने एक और बच्चे आ रहे हैं, सचिन कुमार, जिनका 89 मार्क्स है, 90, सॉरी, 98 मार्क्स इनका भी है, 98 मार्क्स इनका भी है। और टोटल इनको देखा जाए तो 419, बहुत ही खूबसूरत। इनका भी देखा जाए तो सिर्फ केमिस्ट्री में आपका डिस्टेंस मार्क्स नहीं, बाकी सभी में डिस्टेंस मार्क्स है और इनका मैथ में मार्क्स 98 है। चलिए तो और कुछ बच्चे हैं, उनको दिखाता हूं मैं जल्दी जल्दी में। और यही बच्चे हैं जो 98 मार्क्स लाए 419 अंक के साथ। आप इनको देख सकते हैं, ये जहानाबाद सेंटर के बच्चे हैं, इनको आप चिनते होंगे, शायद शाम में बैच का होगी या सुबह बैच के होंगे। तो चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। और इसके बाद मैं आपको दिखाता हूं 95 95 क्लियर जरा ना। 95 मार्क्स देखिए मैथ में इनका है और देख रहे होंगे 436 टोटल इनका 436 अंक है। इनका शायद फ़ोटो है कि नहीं मैं देख लूँ, शायद फ़ोटो होगा। ये भी मेरे प्यारे प्यारा शिष्य था, मैं इसको छीन रहा हूँ बड़ा बढ़िया से क्योंकि मुझे याद है। देखिए ये है, बीच में बहुत सारा सवाल ये पूछा किया करते थे और अभी तक मुझे भी याद है है ना। तो बहुत बहुत धन्यवाद के पात्र हैं। अब नेक्स्ट आपको मैं दिखाता हूं 435, 436 के बाद आपको इधर 435, ये भी बच्चा को अगर देखा जाए, ये भी बच्चा को देखा जाए तो 95 मार्क्स है मैथ में इनका 95 मार्क्स और टोटली में इनका डिस्टेंशन मार्क्स है 435 फ़र्स्ट डिवीज़न की कगार पर है। तो बहुत बहुत धन्यवाद इनको भी। नेक्स्ट आपको मैं दिखा देता हूं थोड़ा सा, इधर एक बच्चा है जिनका 409 है और ये बायोलॉजी थे से थे, इनका अड़सठ मार्क्स आया, लेकिन मैथमेटिक्स में इनका 84 मार्क्स था। और इधर देखिए आपको लगभग सब्जेक्ट में इनका भी डिस्टेंशन मार्क्स है। अगर इनका फोटो होगा तो मैं इनको फोटो भी दिखाता हूं, फोटो नहीं है। चलिए एक बच्चा आपके स्क्रीन पे फिर से आ रहे हैं, इनका बानवे मार्क्स है टोटली, सॉरी मैथ में इनका 92, लगभग सब्जेक्ट में इनका डिस्टेंशन मार्क्स है और बहुत ही खूबसूरत है, बहुत बढ़िया 417 अंक के साथ ये भी है, तो काफी खूबसूरत है। रिजल्ट ही खूबसूरत आया है, ये मैं आपको कहूंगा। बहुत सारे संस्थानों को रिजल्ट लगभग ठीक ठाक रहेगा, क्योंकि हम देख रहे हैं कि हमारे इनके करीबन 85% ऐसे बच्चे होंगे जो फर्स्ट के कगार पर हैं, फर्स्ट के कगार पर होंगे। बहुत सारे बच्चा का कॉल है, मैं, मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि मेरा हमेशा एक उसूल रहा है कि मैं हकीकत से ज्यादा वार्तालाप करूं। मेरे अंदर एक क्षमता है शुरू से ही डेवलप है कि बच्चों के बीच में पढ़ाने के लिए मैं रणनीति बनाता हूं, कभी राजनीति नहीं करता हूं। मसौढ़ी में अभी नया एक ट्रेंड चला है हम लोग कि सभी विषय के बच्चों को टेस्ट ले रहे हैं, सभी विषय के एक साथ टेस्ट ले रहे हैं, उसमें टेस्ट लेने के बाद प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं। अलग अंदाज में एक टेस्ट का सिलसिला चालू हो जाए, जो लास्ट में आपको हम फिगर वगैरह भी देंगे और दिखाएंगे। बहुत ही गजब अंदाज कवर किए हैं थोड़ा सा। तो चलिए बानवे नंबर के साथ है। नेक्स्ट आपको स्टूडेंट को मैं दिखाता हूं, इधर देखिए 409 और इनका मैथमेटिक्स में चौरासी अंक है। और देखिए लगभग इनको सभी के सभी पेपर में इनको डिस्टेंशन मार्क्स मिला है तो बहुत खूबसूरत बहुत खूबसूरत। और आपके स्क्रीन पे फिर से एक बच्चे आ रहे हैं तिरानवे नंबर के साथ, पवन कुमार। देखिए पवन कुमार जो हमारे स्टूडेंट थे, बहुत ही चाहते मन थे, लेकिन जितना मार्क्स चाहिए इनको नहीं आ पाया। 93 इन पर मुझे भरोसा था कि 100 में 100 भी ला सकते थे। और ऐसे अंजलि अंज, अंजल नाम के एक बच्चा था, वो भी बहुत बढ़िया पढ़ने में थे। फिर भी देखते हैं कोई कोई बच्चे ऐसे होते हैं जो पढ़ने में बहुत खूबसूरत होने के बाद भी कुछ अंक से पीछे रह जाते हैं। तो देखिए इनका मार्क्स 425 है, ये तिरानवे नंबर पर रुके हैं, लेकिन इनका केमिस्ट्री में थोड़ा सा वीक हुआ, फिजिक्स में 87 है, बाकी सभी पेपर में उनको बहुत ही खूबसूरत है है ना। तो चलिए बाकी आप रोल नंबर रोल कोड सभी आपके सामने स्क्रीन पे है, आप देख सकते हैं, बाद में पता कर सकते हैं। एक आपके स्क्रीन पे 96 96 मार्क्स आए इनका 430 अंक के साथ 430 अंक के साथ जो देख रहे हैं अखिलेश नहीं आकाश कुमार। और आकाश कुमार बहुत ही हमारे साथ फ़ोटो भी शेयर किए थे, शायद दिखाता हूं उनका फ़ोटो भी होगा। हाँ देखिए इनका फ़ोटो भी आया है। तो ये बच्चे हैं जो शायद कुर्था या किंजर से थे, हमेशा ये बेचारे बहुत ही मेहनत करके आया करते थे। चलिए तो बहुत बहुत धन्यवाद, इनका भी दिल से धन्यवाद। और इसके बाद देखिए पंचानवे मार्क्स के साथ, पंचानवे मार्क्स के साथ एक खुशबू कुमारी है जो हमारे पुराने स्टूडेंट जो टीचर बन गए थे उनको पास लगता है एक आध महीने पढ़े, उनके बाद पुनः ये जहानाबाद सेंटर पर आकर पढ़े थे और एस एन सिन्हा कॉलेज से है और ये पंचानवे नंबर के साथ है लड़की है। इनका फ़ोटो थोड़ा देर में आता लेकिन मैं यूट्यूब पर आ गया, इस कारण नहीं मिल पाया। तो एक खुशबू कुमारी जो पंचानवे नंबर के साथ है और इनका टोटल मार्क्स तीन सौ चौरासी अंक है, तो बहुत बढ़िया, लड़की में भी अच्छा मार्क्स लाए। एक लड़की आपको दिखाई दे रहे होंगे, शायद लड़की का ही है, हाँ पूनम कुमारी, जो रक्षाबंधन के समय में हमको राखी बांधने का एक कार्य भी किए थे, इसको लिए इनको हम चीन पा रहे हैं। तो इनको दिखाते हैं फ़ोटो वगैरह। 89 मार्क्स इनका भी है, अरे 90 के करीबन है, ये भी ठीक ठाक मार्क्स लाए हैं। पूनम कुमारी जो हमारे क्लासरूम में राखी भी बांधे थे, और देखिए पीछे सरस्वती माँ या दुर्गा माँ के सामने भी हैं इनको फ़ोटो, तो ये हमारे बहन हुए। चलिए अब देखिए 94 मार्क्स, 94 मार्क्स के साथ फिर से एक बच्चे आए हैं। चलिए इन्हीं का गाँव का तो जो पूनम कुमारी बोले उन्हीं का गाँव का बच्चा है, उनका फ़ोटो नहीं ले पाए हम लोग। नंद कुमार, क्या नाम है, चलिए नंदन कुमार, चलिए कोई बात नहीं। तो इनका आपका है चौरानवे मार्क्स, बहुत बेहतर है। देखिए एक गाँव के बच्चे अगर अच्छा करते हैं तो देखा इसको उनको से पूरे गाँव के बच्चे अच्छा करने का प्रयास करते हैं। तो देखिए आपकी स्क्रीन पे नेक्स्ट आपका छियानवे मार्क्स और 430 430 के साथ हैं आकाश कुमार। लगता है इनका द्वारा मैं दिखा पा रहा हूं, थोड़ा सा देख लीजिएगा इसको, द्वारा इसको शायद हो गया।
चलिए, इसके बाद देखिए 95 मार्क्स के साथ 95 मार्क्स के साथ लकी कुमार। देखिए, इनका 95 मार्क्स है 435 अंक के साथ ये भी बहुत ही खूबसूरत अंक ला पाए, इनका शायद फ़ोटो नहीं होगा। चलिए तो बहुत अच्छा लग रहा है। 95 मार्क्स बहुत सारे बच्चा को मैं देख रहा हूँ। उसी बच्चा को पुनः दिखा दे गया। चलिए हाँ एक धीरज कुमार। धीरज कुमार जिनका देखिए टोटल 404 मार्क्स और मैथ में देखिए 95 मार्क्स। बहुत सारा मार्क्स है। लगभग सभी सब्जेक्ट में देखिए तो मार्क्स बहुत ही बेहतरीन है। फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, चाहे आपका जो सब्जेक्ट हो। इस देखिए ये बच्चा है आपके सामने 95 मार्क्स इनका भी था। इनका मैंने प्रोफ़ाइल पिक्चर से फ़ोटो कलेक्ट कर लिया था, है ना? तो चलिए बहुत बड़ा बढ़िया लग रहा है कि इनमें से बहुत सारे बच्चे हैं। 92 मार्क्स मिथुन कुमार जी 92 मार्क्स और पूरा टोटल इनको देखा जाए तो 416 अंक के साथ बहुत ही बेहतरीन पोजीशन बना पाए। और ये देखिए, ये हमारे बहुत ही पसंदीदा स्टूडेंट में से थे जो एक भी क्लास मिस नहीं करते थे, एक भी क्लास मिस नहीं किए थे, ये हमको शायद याद है। और हर एक टॉपिक में ये मेहनत करने में कोई कटौती नहीं छोड़े थे, जो इनको हम आपको दिखाए थे 92 मार्क्स है। मिथिले, मिथुन कुमार जी का 92 मार्क्स है। पढ़ने में खूबसूरत बच्चे भी थे, लेकिन 92 पर रुक गए, बड़ा दुख लगा। कम से कम मैं इन पर आशा भी कर लेता कि 100 में 100 लाने लायक ये बच्चे थे। और देखिए इनको फिजिक्स में 90 मार्क्स है और केमिस्ट्री में मार्क थोड़ा सा कर गए छियासठ, नहीं तो बहुत अच्छा कर पाते हैं। इधर देखिए केमिस्ट्री फिजिक्स में देखिए पांच पांच नंबर कम है इनका प्रैक्टिकल में, समझ पा रहे होंगे, है ना? प्रैक्टिकल में रहता तो इनका और अच्छा मार्क्स पहुंचता। चलिए मिथुन जी, बहुत बहुत धन्यवाद। इसके बाद मैं आपको दिखाता हूं अभिषेक अभिषेक कुमार जिनका जिनका 95 मार्क्स मैथ में और 87 फिजिक्स में, केमिस्ट्री में इनका है 68 और देख पा रहे हो कि 419 अंक के साथ बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही बेहतरीन अभिषेक जी। चलिए आपके स्क्रीन पे ये मैं फोटो दिखा रहा हूं कि कुछ बच्चे थे जो जब हम अंतिम क्लास ड्रॉप किए थे, कोरोना वायरस के जब घोषणा होता उसके बीच में हम लोग लगभग खत्म कर चुके थे, उस बीच जहानाबाद के कुछ बच्चे हमारे साथ सेल्फी लिए थे, तो सेल्फी को थोड़ा सा हम आपके स्क्रीन पे दिखा दे रहा हूं कि इसमें से खास बच्चे ये भी थे, इनका अभी तक पता नहीं, हमको नहीं भेज पाए, लेकिन ये भी बच्चे बहुत खूबसूरत, इसमें से ये भी बच्चे बहुत अच्छा मार्क्स लाए होंगे, लेकिन नहीं भेज पाए। साथ में ये है और ये जो पवन कुमार मैं इनको बोल रहा हूँ, अमित कुमार अभी तक हमसे बातचीत नहीं कर पाए हैं। और एक बच्चे यहाँ पर आप देख रहे हो जी, इनका नाम इमरजेंसी में रखा था, इनका मार्क्स आना चाहिए उतना नहीं आ पाया है, लेकिन ये बात है कि अच्छा मार्क्स है। इसमें से काफी कुछ कुछ बच्चे हमारे साथ सेल्फी लिए थे और अंत में हम लोग क्लास को विदा लिए थे, शायद याद होगा। इसमें से सभी बच्चे हैं, अमित कुमार हैं, कुछ बच्चे को नाम से भी जान रहा हूं। और ये आपका जो हम फोटो दिखा रहे हैं, नया जो अब न्यू 12th का जो बैच चालू हो चुका है, उसमें जो आरक्षण कोचिंग सेंटर में पढ़ रहे हैं, उनको साथ मैं फ़ोटो खुद लेता हूँ। जो बच्चे पिछला टेस्ट एक लिए थे, उस टेस्ट में हमने 50 नंबर का टेस्ट लिया था, उसमें अड़तालीस नंबर लाए थे बच्चे। इसलिए हमारे साथ ये सेल्फी के हकदार हुए और नया ऑर्गेनाइज कर रहे हैं इस वर्ष टेस्ट का। इसमें से अबर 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 जो इस वर्ष मैं पढ़ाने जा रहा हूँ, जो बच्चे 2023 में जो एग्ज़ाम देंगे, उनको लिए मैं दृढ़ संकल्पित होकर और पढ़ा रहा हूँ कि अभी मुझे किसी भी हाल में टॉप वन चाहिए, किसी भी हाल में टॉप वन वन चाहिए, ये मैं किसी भी तरह से प्रयास में लगा हूँ। इसमें देखता ही, देख पाते हैं कि बच्चे कर पाते हैं नहीं। इसलिए बहुत ही अद्भुत अंदाज में इस वर्ष क्लास भी दिया जा रहा है और प्रत्येक टॉपिक से टेस्ट भी करते जा रहे हैं। तो एक सुनहरा अवसर है कि जो बच्चे जो बच्चे अच्छा करना चाहते हैं, ऑलमोस्ट टॉप टेन में आना चाहते हैं, वो बच्चे आरक्षण कोचिंग सेंटर मसौढ़ी और जहानाबाद में ज्वाइन कर सकते हैं। तो देखिए टेस्ट का सिलसिला मसौढ़ी में चालू हो गया और होली के बाद से जहानाबाद में टेस्ट का सिलसिला भी चालू कर दिया जाएगा। इनका नाम पिंटू जी है और इनको मैं स्टेज पर ही पढ़ाते समय इनको बुलाकर सम्मानित करने के बाद मैं अपना मोबाइल के में खुद ही इसको सेल्फी लिया था। इसलिए जो नए बच्चे हैं 2023 में एग्ज़ाम देना चाहते हैं वो तैयार हो जाए पढ़ने के लिए और आपको बहुत ही मज़ा और इंटरेस्ट के साथ मैं पढ़ाऊँगा। चलिए आपके अंतिम, आपका अंतिम ये भी बच्चे एक बैच का ही है जिनके साथ मैंने फ़ोटो ले लिया हूँ। चलिए, और अंत में आप एक चीज़ देख रहे होंगे, मेरा सुपुत्र, मेरा बेटा, जिसे मैं होली के रंग में थोड़ा सा डूबा हूँ, क्योंकि आज होली का मौसम था, इसलिए सोचा है कि लास्ट में मैं अपना पुत्र को भी दिखा पाऊँ, आप देख पा रहे होंगे। चलिए, तो आने वाले भविष्य में भी है, और आप सभी को होली के शुभकामनाएँ के साथ रुक आ गया। चलिए कोई बात नहीं, हटाइए। तो आइए इतना ही रहने देते हैं आज के लिए, इतना ही, फिर बाद में आपको बीच फिर से एक बार लाइव आकर मैं बातचीत करूँगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद।